हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel VipinKumarAvi में। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग प्रश्नावली 8.3 के बचे हुए जितने भी प्रश्न हैं सभी को देखेंगे, ठीक है। यदि आप इससे पहले वाला लेक्चर नहीं देखे हैं तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं, क्योंकि इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोग 1 से 5 तक सभी प्रश्नों को देख चुके हैं और कंसेप्ट भी जाने थे, ठीक है। आज जो है हम लोग 6 से 11 तक के जो भी प्रश्न बचा हुआ है उसको देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए देखते हैं 6 नंबर। बोला है वह धन ज्ञात कीजिए जो 8% वार्षिक ब्याज की दर से 2 वर्ष में 7,290 रुपया हो जाता है। देखिए आर दिया हुआ है, 8% वार्षिक ब्याज से, तो क्या दे दिया है, आर दे दिया है, प्रतिशत कितना दे दिया है, 8। आर बोले तो ब्याज दे दिया है कितना, 8% है। कॉमा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, दर से 2 वर्ष, तो 2 वर्ष कथी है, समय है, टी बराबर कितना हो गया 2 वर्ष या 2 ईयर लिख सकते हैं। अब 7290 रुपया हो जाता है, यानी हो जाता है, ये हो जाएगा हमारा अमाउंट, ठीक है, यानी मिश्र धन कितना है 7290 रुपया, ठीक है। तो हमें ज्ञात करना है पी बराबर वाट, तो हम लोग जानते हैं ए बराबर होता है, मिश्र धन का फार्मूला होता है पी छोटी ब्रैकेट 1 प्लस आर बटा में 100 ब्रैकेट बंद और ऊपर में टी, ये होता है ना। तो इसमें जो जो वैल्यू दिया है उसको बैठा दीजिए, आंसर आ जाएगा। चलिए तो देखेंगे हम लोग, तो देखिए पी के जगह पर दिले है कितना, कुछ भी नहीं दिले, एक के जगह पर दिया हुआ है। चलिए इधर लिख देते हैं, एक के जगह पर कितना दिया है, देखिए 7290 बराबर पी के जगह पर देखिएगा तो पी के जगह पर कुछ भी नहीं है, नहीं ना। देखिए तो आर है, टी है, ए है, पी हमको निकालना है। चलिए एक के जगह पे एक रहेगा, आर के जगह पे 8 हो जाएगा और 100 के जगह पे 100 रहेगा और टी के जगह पे हो जाएगा कितना 2, ठीक है। चलिए दिख रहा होगा। चलिए अब थोड़ा इधर इसको सॉल्व करते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो 7 2 9 0 बराबर यहाँ से देखिए तो इसको काटिए तो ये 2 मरतबे 4 के पड़ा में ये 25 मरतबे, तो 25 कम 25 है 2 27 हो जाएगा ना, 27 है बटा में कितना 25। चलिए स्क्वायर कर देंगे, भिन्न का जोड़ करना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसमें इससे गुना कर दिया, इसमें इससे जोड़ दिए, ठीक है, बटा में 25 आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे पी है। <clears throat> अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, इधर है 3290 बराबर पी और 27 बोले तो कितना हो जाएगा, 27 का, 27 का जो है स्क्वायर होता है कितना 729, 27 का स्क्वायर होता है 729, ठीक है। अब 25 का स्क्वायर होता है 625, ठीक है। 7 का स्क्वायर क्या होता है, 7 का स्क्वायर होता है छः सौ, सॉरी सात सौ उनतीस, सॉरी नहीं दिख रहा है उसके लिए, या फिर ध्यान दीजिएगा 27 का स्क्वायर होता है 729 और गुना में पी है, ध्यान दीजिएगा ब्रैकेट हटा देंगे तो गुना का चिन्ह लग जाएगा। और 25 का होता है 625। अब यहाँ पे ध्यान देना है थोड़ा सा, सत्ताईस को सॉरी सात दो नौ जीरो को जस का तस इधर रहने दीजिए। अब यहाँ देखिए तो गुना में कौन है, तो आप बोलिएगा सात सौ उनतीस है, तो इधर जाएगा कथी में आएगा, भाग में। अब बोलिएगा बिल्कुल भाग में चलाएगा, तो लिखिए तो सात सौ उनतीस, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये थोड़ा बराबर का चिन्ह हटा रहा है, ठीक है, गुना में कन्वर्ट कर रहा है, ध्यान दीजिएगा, ये गुना के यहाँ पे चिन्ह देंगे, कथी का चिन्ह देंगे, गुना पे। यहाँ पे देखिएगा छः सौ पच्चीस जैसा भाग में, तो इधर कथी में आ जाएगा, गुना में, ठीक है। अब बराबर में कथी बचेगा इधर, खाली पी। चलिए आप बोलिएगा बिल्कुल। अब देखिए सात सौ उनतीस को सात सौ उनतीस से एक मरतबा काट दिए, यहाँ जीरो बच गया तो दस हो गया, ठीक है। अब दस में छः सौ पच्चीस से गुना कीजिए तो कितना आएगा, छः सौ पच्चीस आएगा, जीरो आ जाएगा, तो लिख सकते हैं इसलिए पी बराबर, इसलिए पी बराबर कितना आ जाएगा, छः दो पाँच जीरो रुपया। यानी वह कौन सा धन था, यानी बासठ सौ पचास रुपया था, जिसको आठ प्रतिशत की दर से दो वर्ष रखा गया तो कितना हो गया, दो वर्ष में के बाद बहत्तर सौ नब्बे रुपया हो गया, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है, देख लीजिए एक बार फिर से, ओके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए सात नंबर बोल रहा है कितने प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से चार हज़ार रुपया दो वर्ष में इतना हो जाता है। तो चार हज़ार रुपया है, यानी पी दे दिया है, चार हज़ार रुपया जो है दो वर्ष में, यानी टी दे दिया है, कितना हो जाता है, इतना हो जाता है, यानी ए हो जाता है ना, बावन सौ नब्बे रुपया हो जाता है, यानी मूलधन है, सॉरी मिश्रधन है, ये समय है, और ये हमारा क्या हो जाएगा, मूलधन हो गया, ये मिश्रधन समय मूलधन। हमको निकालना क्या है, आर. चलिए हम लोग फॉर्मूला जानते हैं कि ए बराबर पी वन प्लस आर बटा सौ, यहाँ पे टी। अब देखिए यहाँ पी का वैल्यू, जो जो चीज़ का वैल्यू दिले है लिख देंगे, तो ए का वैल्यू दिले है पाँच सौ उनतीस जीरो, ठीक है, बराबर पी का दिले है चार हज़ार, एक के जगह पे एक, आर नहीं दिया हुआ है, सौ यहाँ पे लिखेंगे, टी के जगह पे दो दिया हुआ है। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे ध्यान देना है हमको, यहाँ चार सौ है, यहाँ देखिए इसमें गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा सौ, अब प्लस क्या हो जाएगा आर, अब बट्टा में क्या हो जाएगा सौ, इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देना है, क्या चीज़ ध्यान देना है समझिएगा। यहाँ पे आ, ऐसा कीजिए, ये बराबर में है तो कट जाएगा, जीरो से जीरो कर सकता है, तो आप बोलिएगा बिल्कुल कर सकता है, सॉरी यहाँ नहीं दिख रहा है इसलिए यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये बराबर में है तो ये जीरो से जीरो कट गया, ठीक है, क्योंकि ये भी बराबर में है इसके बराबर, इसलिए इसको काट दिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अभी पाँच सौ उनतीस है, ठीक है, बराबर कितना हो गया चालीस, ठीक है, ये ब्रैकेट में ध्यान दीजिएगा सौ प्लस आर, अब बट्टा में क्या है सौ स्क्वायर पे है, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तनका सा, सॉरी यहाँ पे देखिए चार हज़ार नहीं, यहाँ चार चार सौ नहीं, चार हज़ार, ध्यान दीजिएगा, यहाँ चार हज़ार कितना है, चार हज़ार, एक एक जीरो और होगा, ठीक है, एक जीरो और होगा, कट गया। उसके बाद यहाँ पे चार सौ बचेगा। अब यहाँ क्या ध्यान देना है समझिएगा, ये देखिए तो ये गुना में है इधर, उसको इधर भेज दीजिए, तो भेज देते तो पाँच सौ उनतीस है, इधर गुना में है, इधर आएगा तो कथी में आ जाएगा, भाग में चार सौ। चलिए आइए स्क्वायर को है इधर भेज देंगे तो कथी में हमें रूट में आ जाएगा। चलिए आपको यह बिल्कुल आ जाएगा, तो इधर बच जाएगा कितना, सौ प्लस आर बटा में सौ। अब देखिए पाँच सौ उनतीस का जो है वर्गमूल होता है कितना, पाँच सौ उनतीस का जो होता है तेईस, और चालीस का होता है, चार सौ का होता है बीस, ठीक है, बराबर इधर सौ प्लस आर और बटा में इधर क्या है सौ है। अब देखिए तो क्या होगा, नीचे से नीचे कट जाएगा, बराबर है तो और दो पचे दस, अब कहिए बिल्कुल कट जाएगा। चलिए काट दिए, कोई दिक्कत नहीं। चलिए ये जीरो से जीरो काट दिए हैं, दस है, दो के पारा में पाँच मरती कट गया, तो नीचे पाँच है। अब इसमें गुना कीजिए, तो गुना कीजिएगा तो ये आ जाएगा यहाँ सौ प्लस आर, यहाँ ना कुछ होता है एक ना, तो क्रॉस गुना करते हैं सौ प्लस आर आ जाएगा, इधर बराबर कीजिएगा तो एक सौ पंद्रह आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आर बराबर हो जाएगा एक सौ पंद्रह, इधर प्लस में तो इधर आएगा तो घटा में हो जाएगा सौ, तो आर बराबर कितना आ गया पंद्रह प्रतिशत। हमको आर एन निकालना था, आर बराबर आ गया पंद्रह प्रतिशत, ये हमारा आंसर आ गया। देख लीजिए एक बार फिर से इसको देखिए, I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा। एक बार आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, देख लीजिए, ऐसे ले लीजिए, ठीक है, रोक रोक का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए अब जो है हम लोग आगे वाले प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। अब जो हम लोग क्वेश्चन संख्या आठ देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन संख्या आठ बोला स्वाति एक जमीन का टुकड़ा खरीदने हेतु बैंक से इतना रुपया लेती है, ली, यदि बैंक बारह पूर्णांक एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर से एक पूर्णांक एक बटा दो वर्ष के लिए कर्ज देती है और ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है तो स्वाति को कितने राशि देनी पड़ेगी और उसके द्वारा भुगतान किया गया ब्याज की राशि भी ज्ञात कीजिए। चलिए ध्यान दीजिएगा, बैंक कितना पैसा देता है तो आप बोलिएगा चार जीरो नौ साठ, यानी चालीस हज़ार नौ सौ साठ रुपया दे रहा है, यानी पी दे रहा है, ठीक है, चालीस हज़ार नौ सौ साठ रुपया। यदि बैंक बारह पूर्णांक एक बटा चार वार्षिक दर से एक पूर्णांक एक बटा दो वर्ष के लिए कर्ज देती है, देखिए ये जो है आर का वैल्यू है कितना, बारह पूर्णांक एक बटा दो, इसको थोड़ा पूर्णांक में तोड़ लीजिए, इस पूर्णांक को तोड़ लीजिए तो आएगा बारह दूना चौबीस एक पच्चीस बटा दो। अच्छा समय कितना है देखिए तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, समय कितना दिले है तो एक पूर्णांक एक बटा दो, तो ये कितना हो जाएगा एक पूर्णांक एक बटा दो दिले है, एक पूर्णांक एक बटा दो, इसको तोड़िएगा तो आ जाएगा कितना, ही आ जाएगा तीन बटा दो, ठीक है। अब उसके बाद बोल रहा है वर्ष के लिए कर्ज देती है और ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है, ठीक है, तो लिखेंगे यहाँ पे चूंकि ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है, ठीक है। ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है, इसलिए ध्यान दीजिएगा, जब ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होगा तब क्या ध्यान देना है हमको, ये जो है ना दर, दर जो है, जब ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है तो दर को जो है हम लोग आधा कर देते हैं, ठीक है। दर को क्या करते हैं, आधा। तो ये पच्चीस बटा दो है, इसको आधा कर देंगे, ठीक है। और जो समय देता है उसमें दो से गुना कर देते हैं, तो समय हमारा कितना दे ले, तीन बटा दो, इसमें दो से गुना कर देते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिए क्या बोले कि जब ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होगा तो ब्याज में हम लोग दो से क्या कर देंगे, भाग, और समय में दो से गुना, क्योंकि अर्धवार्षिक कर देता है तो पहले साल में एक बार लगता था ब्याज, ठीक है, साल में मतलब एक बार ब्याज जोड़ाता था, अब जो है कै बार ब्याज जोड़ाएगा, तो अब जो है ब्याज दो बार जोड़ाएगा, ठीक है। तो इसमें दो से गुना कर देंगे या इसमें दो से भाग कर देंगे। चलिए ध्यान दीजिएगा, तो ये दो से दो कट जाएगा ना, चलिए तो आ जाएगा इधर तीन, तो समय कितना हो जाएगा, तीन बचेगा। यहाँ सॉरी टी लिख लीजिएगा, टी बराबर, तो टी बराबर कितना आ गया, तीन ईयर, सॉरी तीन ईयर नहीं बल्कि तीन जो है छः माही हो जाएगा, ठीक है। तीन कितना होगा, तीन छः माही, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे आर का वैल्यू कितना आ गया, तो पच्चीस है, और बटा दो था, इसका ना कुछ तो बटा में एक है, तो पलटिएगा तो एक बटा दो, तो ये आ जाएगा कितना, पच्चीस बटा कितना, चार, ठीक है। अब इतना जो है निकल गया, पच्चीस बटा चार आ गया है, ध्यान दीजिएगा। अब फार्मूला हम लोग निकालेंगे, देखिए इतना जो है सॉल्व किए, इतना देख लीजिए, उसके बाद जो हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे हम लोग, अब फार्मूला जो हम लोग जानते हैं उसको लगा देंगे। तो जानते हैं ए बराबर पी वन प्लस आर बटा में सौ, ठीक है, और होल टी। यहाँ टी के जगह पर कहीं कहीं आर भी, सॉरी एन भी आपको मिल सकता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अब सबका वैल्यू पुट कर देंगे। तो पी का वैल्यू कितना है, चालीस नौ छः एक का एक, आर का वैल्यू है कितना देखिए तो आर का है पच्चीस बट्टा में चार, इधर बट्टा में है कितना सौ। चलिए टी का वैल्यू कितना है तीन, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ हो जाएगा चार नौ छः जीरो। अब यहाँ पे देखिए तो क्या दिमाग लग सकता है, पच्चीस बट्टा चार ना कुछ तो सौ के बट्टा में भी क्या है एक है, तो पलटेंगे तो एक बट्टा कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा। चलिए पावर तीन है, ध्यान दीजिएगा। पच्चीस के पहाड़ा में चार मरतबे या पच्चीस के मरतबे एक मरतबे। चलिए ध्यान दीजिएगा। अब हो गया यहाँ पे चालीस नौ छः जीरो एक प्लस, यहाँ एक में एक से गुना होगा तो एक का बट्टा में कितना होगा चार चौका सोलह बट यहाँ घात तीन है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, चालीस नौ छः जीरो, यहाँ पे एक एकम सोलह एकम सोलह एक सत्रह हो गया ना, सत्रह अब बट्टा में सोलह घात हो गया तीन। अब यहाँ पे ध्यान देंगे चालीस नौ छः जीरो घात सत्रह, घात तीन है तो यानी सत्रह तीन बार लिखाएगा, फिर सत्रह तीन बार, फिर सोलह भी तीन बार। चलिए अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अब क्या करेंगे हम लोग, काटने का काम जो है शुरू करेंगे, ठीक है। इसको अब हम लोग काटेंगे, काटने के क्रम में जो है यह सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, क्या चीज़ से समझिएगा कि चालीस नौ साठ गुणे सत्रह का जो है सत्रह से सत्रह से सत्रह से गुना कीजिए, यानी सत्रह का क्यू निकालिएगा तो आ जाएगा आपका उनचास, ध्यान दीजिएगा कितना आएगा उनचास तेरह, उनचास तेरह और सोलह का क्यूब कीजिएगा यानी सोलह से सोलह से सोलह में गुना कीजिएगा तो आ जाएगा यहाँ पे चालीस छियानवे, ठीक है। तो देखिए तो चालीस छियानवे से चालीस छियानवे कट जाएगा, यहाँ एक बच्चा या इसके बदले में एक है, यहाँ जीरो, तो दस हो गया। और दस में इससे गुना कीजिएगा तो आ जाएगा कितना उनचास एक तीन जीरो आ जाएगा, यानी ये निकला हमारा मिश्र धन, कितना मिश्र धन निकल गया तो उनचास एक सौ तीस, ठीक है। कितना निकल गया उनचास एक सौ तीस, सॉरी नहीं दिख रहा है इसके लिए। चलिए अब जो है फिर से एक बार इसको समझा देते हैं यहाँ से। देखिए सत्रह गुने सत्रह गुने सत्रह किए तो आ जाएगा यहाँ कितना उनचास तेरह, यानी सत्रह का क्यों निकलेगा तो उनचास तेरह आएगा। सोलह गुने सोलह गुने सोलह, यानी सोलह में तीन दस सोलह से सोलह से गुना कीजिएगा तो आ जाएगा चालीस छियानवे। अब देखिए यहाँ पे चालीस छियानवे इधर भी दिख रहा है तो यहाँ काट देंगे, इसे ही कट जाएगा एक मरतबे, जीरो बच गया तो जीरो इस पर देंगे तो दस हो गया, दस में इससे गुना कीजिएगा तो आ जाएगा कितना उनचास एक सौ तीस। ये कथी के निकला है तो ए निकला है, ए यानी मिश्र धन हमारा निकल गया। अब हमसे कुछ और पूछा था, क्या पूछा था तो ब्याज भी पूछा था ना, तो ब्याज भी हम लोग बताएंगे। चलिए बताते हैं ब्याज भी। तो ब्याज का हम लोग फार्मूला जानते हैं कथी, CI का फार्मूला जानते हैं ना, पी प्लस आई, ये जानते हैं। तो ब्याज का हम, तो चक्रवृद्धि ब्याज का हम लोग फार्मूला जानते हैं CI बराबर, सॉरी पी प्लस आई नहीं होगा, सॉरी पी प्लस आई नहीं होगा, बल्कि ए माइनस पी होगा। क्या होगा, ए माइनस पी होगा। CI बराबर क्या होता है, एगो फार्मूला ए माइनस पी, आपको कल के लेक्चर में बताए थे, ध्यान होगा। तो ए का वैल्यू यहाँ पे कितना आया है उनचास एक तीन जीरो, और पी का वैल्यू कितना है चार हज़ार। पी का वैल्यू कितना है देखिए चार हज़ार नहीं है बल्कि चालीस नौ छः जीरो। यहाँ देखिए क्वेश्चन में दिया था, ये वाला दिया था ना चालीस नौ छः जीरो। चलिए इसको एक बार हौले से देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको बढ़ा देते हैं, यहाँ रख दिए। चलिए अब इसको घटाइए, तो घटाइएगा तो आ जाएगा कितना, देखिए जीरो में से जीरो गया जीरो, तीन में से छः जाएगा, नहीं घटेगा तो तेरह में से छः जाएगा, सात बच जाएगा, बच गया जीरो, जीरो में से नौ नहीं जाएगा तो दस हो जाएगा, दस में से नौ गया तो एक, ये बच गया आठ, आठ में से जीरो जाएगा तो आठ होगा, चार में से चार गया जीरो, आगे जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, तो कितना हो गया इक्यासी सौ सत्तर रुपया, ठीक है। तो CI निकल गया, यानी ब्याज भी निकल गया हमारा इक्यासी सौ सत्तर, और जो है ए निकल गया कितना उनचास एक तीन जीरो, ठीक है। तो I hope कि आपको ये भी प्रश्न समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से देख लीजिए इसको ऊपर से, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन है, इसको देख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए अब यहाँ तक देखिए, यहाँ तक, फिर यहाँ तक देखिए, ठीक है। चलिए वीडियो पॉज करके लिख भी सकते हैं, ठीक है। चलिए अब जो है अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब जो है हम लोग प्रश्न संख्या नौ देखेंगे। नौ में बोला है रवि ने बत्तीस हज़ार रुपया बैंक में जमा किया, उस बैंक द्वारा जमा की गई राशि पर ब्याज का संयोजन तिमाही घोषित हो और ब्याज की दर पाँच प्रतिशत वार्षिक हो तो रवि के छः महीने बाद कितनी राशि प्राप्त होगी। तो कितना पैसा लिया है, सॉरी जमा कितना किया था, बत्तीस हज़ार, तो पी बराबर हो जाएगा कितना, बत्तीस हज़ार, ठीक है। और बोला है कथी पाँच प्रतिशत के दर से ना, तो आर हो जाएगा हमारा पाँच, ध्यान दीजिएगा पाँच प्रतिशत। और छः माही की बात कर रहा है, छः माही, ठीक है। फिर से एक क्वेश्चन समझ लेते हैं हम लोग। रवि ने बत्तीस हज़ार रुपये बैंक में जमा किया, उस बैंक द्वारा जमा की गई राशि पर ब्याज का संयोजन तिमाही घोषित हो और ब्याज की दर पाँच प्रतिशत वार्षिक हो तो रवि को छः महीने बाद कितनी राशि प्राप्त होगा। छः महीने बाद बोला है, ठीक है। समय कितना है, छः महीने बाद, ठीक है। तो ये क्वेश्चन में थोड़ा लॉजिक है, समझना पड़ेगा इसको पिछले जगह, ठीक है, तभी ये बनेगा। चलिए आर तो है कितना है, पाँच प्रतिशत है। तो ध्यान दीजिए पिछले वाले क्वेश्चन में क्या कहा था कि ब्याज का जो है संयोजन अर्धवार्षिक होता है, तो हमने क्या किया था कि समय में दो से गुणा कर दिए थे और ब्याज में क्या किए थे कि दो से भाग कर दिए थे, यही ना किए थे। ब्याज में हम लोग दो से भाग कर दिए थे या समय में दो से गुना कर दिए थे। लेकिन यहाँ पे देखिए क्या बोला है, इस क्वेश्चन में बोला है कि ब्याज की गणना जो है, ब्याज की गणना या देखिए यहाँ लिखा है ब्याज का संयोजन तिमाही होता है। तो ब्याज का संयोजन तिमाही होता है, तिमाही कहने का मतलब क्या थी, एक साल में क्या गो तिमाही होगा, चार गो होगा ना। एगो देखिए जनवरी फरवरी मार्च हो गया, एगो ये तीन महीना, ठीक है, फिर अप्रैल मई जून, ठीक है, ये तीन महीना, यानी तीन तीन महीना करके ठीक है, कै गो होगा तो चार गो तिमाही हो जाएगा। ठीक है, तब ना बारह महीना होगा। आपको समझ में आ गया होगा कि तिमाही कहने का मतलब कै गो कैदा ब्याज जो है जुटेगा। तो आपको पता चल गया होगा तिमाही करने का मतलब ब्याज कैदा जुटेगा, तो ब्याज चार दा जुटेगा। ठीक है, कैदा चार दा, यानी चार बार जो है ब्याज जुटेगा। तब क्या करेंगे हम लोग, ब्याज जब चार बार जुटेगा तो दर में क्या करेंगे, यानी आर में क्या करेंगे, चार से हम लोग भाग कर देंगे। ठीक है, क्या करेंगे, चार से हम लोग भाग कर देंगे और समय में चार से गुना कर देंगे। तो समय क्या क्या बोला है, तिमाही होता है ना, तिमाही होता है तो चार से हम लोग गुना कर देंगे। ठीक है, चूँकि आप समय के बारे में समझ गए होंगे तो यहाँ समझिए, ब्याज की गणना कै बार होगा, चार बार होगा, इसलिए चार से इसमें भाग कर देंगे। ठीक है, अब बताइए समय कितना होगा, तो समय देखिए तो छः महीने के बाद बोला है ना, तो छः महीने के बाद बोला है तो ये क्या को दो अरे तिमाही होगा, तब बोलेगा दो, तो हमारा समय हो जाएगा दो। ठीक है, अब समय दो हो गया, प्रति आर भी पता चल गया और ये भी पता चल गया, तो हम लोग फार्मूला जानते हैं ए बराबर P one plus R upon hundred, इसके पावर एन, चाहे टी दीजिए, एन दीजिए चाहे टी। चलिए वैल्यू पुट कीजिए, पी का वैल्यू कितना है, तो पी का है बत्तीस हज़ार, ठीक है, वन प्लस आर का वैल्यू है पाँच बटा चार, ठीक है, बटा में है सौ, इसका स्क्वायर। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, बत्तीस हज़ार एक प्लस इसको ऐसे लिख दीजिए, इसका ना कुछ तो एक बटा में एक है तो पलट जाएगा तो ऐसे आ जाएगा। ठीक है, चलिए दो, इसे काट दीजिए तो बीस मरते कट जाएगा, बोलिएगा बिल्कुल कट जाएगा। चलिए अब आगे देखते हैं फिर, चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बत्तीस हज़ार जस के तस लिखने दीजिए, एक में यहाँ बीस, चलिए इसको लिख दीजिए एक बार, एक एक कम एक, अब बटा में बीस चौका अस्सी ना। चलिए बत्तीस हज़ार जस के दस, अस्सी में एक से गुना कीजिए तो अस्सी होगा, एक इक्यासी बटा में अस्सी का स्क्वायर। चलिए यहाँ बत्तीस, ठीक है, ट्रिपल जीरो, ठीक है, गुणा इक्यासी इक्यासी, ठीक है, अस्सी गुणे अस्सी हो जाएगा। चलिए क्योंकि यहाँ स्क्वायर है तो ये भी दूधा, ये भी दूधा लिखाएगा। चलिए अब आगे समझिए, चलिए एक जीरो से एक जीरो, यहाँ ई जीरो आई जीरो, तो दो जीरो, तो ये दोनों से ये दोनों के हटा दीजिए। चलिए तो आठ के पहाड़ा में आठ है ना, क्या मरतबे एक मरतबे, अब बत्तीस का मरतबे चार मरतबे, तो आठ चौका बत्तीस। फिर देखिए यहाँ पे तो यह कितना चालीस हो गया। फिर यहाँ पे बचल है आठ, तो आठ पचे चालीस, यहाँ पाँच आ गया। पाँच में इक्यासी गुणे इक्यासी से गुना कर दीजिए, तो इक्यासी गुणे इक्यासी गुणे कितना पाँच, ठीक है, हमारा आंसर एगो आ जाएगा। तो देखिए तो तनका इक्यासी गुणे इक्यासी करने के लिए हम इसका स्क्वायर निकालेंगे, ठीक है। तो स्क्वायर निकालेंगे तो क्या आएगा, एक का स्क्वायर एक, एक एकम एक, दो एकम दो, और दो अठे सोलह के छः, ठीक है, आ आठ आठ चौंसठ, चौंसठ चौंसठ, आ एक पैंसठ, ठीक है, पैंसठ इकसठ इक्यासी का जो है क्या आएगा, तो इक्यासी का स्क्वायर जो होता है पैंसठ इकसठ होता है, गुणा कीजिएगा इक्यासी में इक्यासी से तो पैंसठ इकसठ आएगा, फिर पाँच से गुणा करा देना है, ठीक है। देखिए इधर लिख देते हैं, एक कितना आया है पैंसठ ना, पैंसठ, ध्यान दीजिएगा पैंसठ इकसठ गुणे पाँच आ जाएगा कितना, पाँच एकम पाँच, छः पच्चीस तीस के जीरो, ठीक है, हासिल तीन, पचास पच्चीस तीन अट्ठाईस, और छः पच्चीस तीस, तीस और दो बत्तीस, बत्तीस हज़ार आठ सौ पाँच रुपया, ठीक है। ये हमारा निकला है मिश्र धन ए। चलिए अब ब्याज भी निकालना है, तो हम लोग जानते हैं चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला होता है एक वही से पी बराबर होता है ए माइनस पी। लीजिए ए का वैल्यू कितना है बत्तीस आठ जीरो पाँच और घटे पी का वैल्यू कितना है, देखिए तो पी का वैल्यू कितना है, तो पी का वैल्यू देखिए तो हम्म, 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 हाँ यहाँ क्वेश्चन में देखिए दिले था ना ये वाला पी का वैल्यू बत्तीस हज़ार। चलिए घटा दीजिए बत्तीस हज़ार, घटाइएगा तो आ जाएगा कितना आठ सौ पाँच रुपया। तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है, इतना रुपया। इसमें शायद ब्याज नहीं निकालना था, लेकिन ब्याज भी हम लोग निकाल लेते, कोई बात नहीं है। ऐसे एगो ई आंसर हो गया, अब ब्याज बोलता तो एगो आंसर ई हो जाता है, ठीक है। चलिए इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लीजिए, ठीक है, देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लीजिए। चलिए ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन संख्या दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, बोल रहा है कि पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ते हुए वर्ष 2005 के अंत में एक शहर की जनसंख्या चौवालीस हज़ार एक सौ हो गई, बताइए वर्ष 2003 में इस शहर की जनसंख्या कितनी थी। ठीक है, तो जनसंख्या निकालने के लिए फार्मूला एक होता है, यही फार्मूला जो अभी हम लोग सीखे थे मिश्र धन बराबर सीखे थे ना, वही फार्मूला लगाते हैं। तो यहाँ लगा देंगे क्यू बराबर P one plus R upon hundred बटा ऊपर टी, ठीक है। यहाँ पे क्यू हो जाएगा जनसंख्या, ठीक है, क्यू हो जाएगा जनसंख्या, जनसंख्या, ठीक है, समझ गए। आर दर ही होगा सौ सौ आई समय होगा, ठीक है। और पी जो हो जाएगा हमारा, पी हो जाएगा, पी हमारा हो जाएगा जनसंख्या में वृद्धि, ठीक है, सॉरी पी हमारा क्या हो जाएगा जनसंख्या में वृद्धि, क्यू हो जाएगा जनसंख्या, आर दर होता है जानते हैं, टी समय होता है, ठीक है। चलिए अब इसमें जैसे जैसे दिया है हम इसको समझ के बना लेंगे, ठीक है। चलिए पाँच प्रतिशत दर दे दिया है तो आर हमारा दे दिया है, ठीक है, पाँच प्रतिशत, ठीक है। ये फार्मूला आप याद कीजिएगा, अभी इसका यूज हम लोग करेंगे, ठीक है। जनसंख्या में वृद्धि बोलेगा तो ये वाला यूज कर लेंगे, ठीक है। जनसंख्या में कमी बोलेगा तो इसके जगह पे क्या करेंगे, खाली माइनस कर देंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा प्लस के जगह पे माइनस, ठीक है। तो पाँच प्रतिशत पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ते हुए वर्ष 2005 के अंत में एक शहर की जनसंख्या कितना हो जाता है, चार हज़ार एक सौ हो जाता है, समझिएगा हो जाता है यानी जनसंख्या हो जाता है यानी क्यू कैसे हो जाएगा, क्यू बराबर कितना हो जाएगा चार सॉरी चवालीस हज़ार एक सौ, ठीक है, चवालीस हज़ार एक सौ हो जाएगा। हो गई। बताइए वर्ष 2003 में इस शहर की जनसंख्या कितनी थी। 2003 का जो है हम लोग हमसे पूछ रहा है, तो कितना साल पहले के बात बोल रहा है, दो साल पहले का, तो समय हमारा हो जाएगा टू, ठीक है, समय क्या हो जाएगा हमारा टू। तो 2003 में शहर की जनसंख्या लिखेंगे हम लोग, इसके जगह पर लिख सकते हैं 2003 में शहर की जनसंख्या ना, तो डायरेक्ट निकालिए, ठीक है। चलिए तो क्यू बराबर हम लोग फार्मूला यूज कर लेते हैं यहाँ से, पी वन प्लस आर बटा में सौ, यहाँ पे टी, क्यू के जगह पर कितना रखेंगे चौवालीस हज़ार एक सौ, ठीक है, पी के जगह पे हम लोग कितना रख सकते हैं, तो पी तो हमको निकालना ही है क्योंकि पी ही पूछा है हमसे, ठीक है, पी ही पूछा है कि जनसंख्या 2003 में कितना था, ठीक है। चलिए प्लस आर के जगह पे हम लोग रखेंगे पाँच और बटा में सौ, टी के जगह पे दो रखेंगे क्योंकि समय दो दिया है। चलिए अब इसको बनाते हैं आगे। चलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा चौवालीस एक सौ बराबर पी कट जाएगा एक मरतबे, कटेगा बीस मरतबे। चलिए तो भिन्न का जोड़ कीजिएगा यहाँ, अच्छा सॉरी यहाँ एक था, बीस में एक से तो बीस होगा, और बीस गुणे एक तो इक्कीस, सॉरी बीस और प्लस एक इक्कीस बट्टा में बीस, इसका स्क्वायर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा चौवालीस एक डबल जीरो बराबर पी, यहाँ इक्कीस का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा चार सौ इकतालीस और बीस का स्क्वायर होता है चार सौ, ठीक है। चलिए अब यहाँ समझिएगा चौवालीस एक डबल जीरो, ठीक है, बट्टा यहाँ ध्यान दीजिएगा पी, यानी कहता गुणा में कौन है तो चार सौ इकतालीस गुणा में तो इधर जाके कथी में हो जाएगा भाग में, ठीक है। अब भाग में कौन है तो इधर जाके इधर हो जाएगा गुणा में चार सौ, ध्यान दीजिएगा ये चार सौ। चलिए इससे ही कट जाएगा एक मरतबे, यहाँ डबल जीरो है, ठीक हो जाएगा। अब चार सौ है, यहाँ पे चार सौ, तो इसमें गुणा करा दीजिए तो पी बराबर हो जाएगा कितना हमारा चार सौ गुणे एक सौ, तो हो जाएगा कितना चार सौ और फिर डबल जीरो, ठीक है, हमारा निकल गया। तो दो हज़ार तीन में कितना जनसंख्या था, तो इतना था, ठीक है, समझ गए। चलिए हमारा आंसर एगो निकल गया। चलिए अब ग्यारह नंबर प्रश्न बचा है, ठीक है, पहले इसका स्क्रीनशॉट आप लेना चाहे तो ले सकते हैं, देख लीजिए, ठीक है। चलिए अब ग्यारह नंबर हम लोग देखेंगे, ठीक है, क्या ग्यारह देखेंगे। ग्यारह में बोला एक जनित्र का वर्तमान मूल्य बयालीस हज़ार रुपया है, यदि उसका अवमूल्यन पाँच परसेंट वार्षिक हो तो दो वर्ष बाद उस जनित्र का मूल्य क्या होगा। देखिए जनित्र मतलब जनरेटर होता है आ, और अवमूल्यन मतलब हो गया कि इसमें कमी आ गया, ठीक है, समझ में आ गया। तो जो अभी जो हम लोग फार्मूला लगाए थे वही फार्मूला लगा के इसको भी बना देंगे, बन जाएगा, ठीक है। चलिए क्या बोला था, एक जनित्र का वर्तमान मूल्य कितना है, बयालीस सौ रुपया है, यदि उसका अवमूल्यन पाँच प्रतिशत वार्षिक हो तो दो वर्ष बाद एक उस जनित्र का मूल्य क्या होगा। तो पहले तो लिख लीजिए किसके बारे क्या दिया है, तो वर्तमान दिया है, सॉरी वर्तमान में जो है जनित्र यानी जनित्र का मूल्य कितना है, बयालीस हज़ार रुपया, तो लिखेंगे बयालीस हज़ार रुपया, ठीक है। चलिए फिर जो है आर दे दिया है पाँच प्रतिशत, अच्छा पर पाँच प्रतिशत की कमी हो जाता है, ध्यान दीजिएगा। चलिए तो माइनस हम लोग लगा लेंगे, ठीक है, फार्मूला में। और दो वर्ष के लिए समय कितना दे रहा है, दो वर्ष, कैपिटल यूज करिए चाहे स्मॉल से, कोई दिक्कत नहीं है। तब हमको निकालना है क्यू बराबर हुआ, तो क्यू बराबर अभी हम लोग फार्मूला सीखे हैं, क्या होता है P one minus are अपन में हंड्रेड और बट्टा में सॉरी होल टी, चाहे एन भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए पी का वैल्यू कितना है, पी का वैल्यू कहिएगा आप है बयालीस हज़ार, ठीक है, एक का वैल्यू कुछ भी नहीं है, आर का वैल्यू दे है पाँच, इधर सौ, और बट्टा में टी है दो, ये कटेगा एक तो ये कटेगा बीस, ठीक है। चलिए अब आप कहिएगा ऐसा है, देखिए बयालीस को दस के दस रहने दीजिए तो ठीक है, रहने दे रहे हैं। अब बीस में इसे गुना कीजिए तो बीस, अब बीस में एक घटाइए तो कितना हो जाएगा उन्नीस, अब बट्टा में बीस। चलिए अब यहाँ पे समझिएगा तो क्यू बराबर हो जाएगा बयालीस हज़ार, ठीक है, गुणे उन्नीस का स्क्वायर हो जाता है कितना, आपको ध्यान होगा तो बताइए उन्नीस का स्क्वायर कितना होगा, तो आपको याद होगा उन्नीस का स्क्वायर तो लिख लीजिए तीन सौ इकसठ होता है उन्नीस का स्क्वायर, ठीक है, तीन सौ इकसठ होता है। नहीं ध्यान है तो देखिए गुना कर लीजिए उन्नीस में उन्नीस से देख लीजिए, इधर गुना कीजिए तो, तो उन्नीस एक कम उन्नीस नमा एक सौ इकहत्तर का एक हासिल सत्रह हो जाएगा, उन्नीस में एक से गुना तो उन्नीस और सत्रह हो जाता है कितना एक सौ तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस ना, सॉरी उन्नीस आ यह सत्रह छत्तीस होगा बोले तीन सौ छत्तीस तो आ गया तीन सौ इकसठ। चलिए तो उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ और बीस का स्क्वायर चार सौ, ठीक है। चलिए अब क्या कीजिए, ये दो गो जीरो से दो गो जीरो काट दीजिए, ये चार से देखिए तो चार एक कम चार कट गया तो दो बच गया, एक दो और यहाँ एक जीरो, एक सौ बीस बच गया ना। चलिए अब एक सौ बीस में तीन सौ इकसठ से गुना कीजिए, चलिए तो तीन सौ इकसठ में एक सौ बीस से गुना करना है, आ जाएगा हमारा क्यू बराबर कितना जाएगा, गुना कीजिए तो बारह एक कम बारह, बारह छक बहत्तर के दो हासिल सात, बारह तिया छत्तीस और सात हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस और सात, देख लीजिए छत्तीस है सात है, सात छः तेरह के तीन, तीन एक चार तैंतालीस, कितना हो गया तैंतालीस, एक जीरो छोड़ दिया तो बैठा देंगे। तो पहले था कितना देखिएगा, वर्तमान में जो है बयालीस हज़ार रुपया था जनरेटर का, आ, मतलब वर्तमान में जो जनरेटर का दाम बयालीस हज़ार रुपया है और दो वर्ष बाद जो है कितना हो जाएगा, पाँच प्रतिशत का जो है दर बढ़ा देंगे तो हो जाएगा तैंतालीस हज़ार दो सौ दस रुपया, ठीक है, हमारा आंसर ही आ गया। ओके, तो प्रश्न संख्या ग्यारह भी समाप्त हो चुका है, यानी प्रश्नावली आठ दशमलव तीन के सभी प्रश्न बन चुका है, ठीक है। यदि इससे पहले वाला लेक्चर आप नहीं देखे हैं तो उसका लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ से विजिट कीजिए और जितने भी मैथ का लेक्चर आप सब देख सकते हैं, ठीक है, प्ले लिस्ट बनाया हुआ है। तो I hope का आज का लेक्चर आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा और अपने सारे दोस्तों में इसको शेयर कीजिएगा। और हाँ, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है, यानी नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा।
और कल के लेक्चर में जो है हम लोग देखेंगे अध्याय नौ को, ठीक है, यानी बीजगणितीय व्यंजक को देखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।